आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि और केंद्रीय राज्य मंत्री प्रोफेसर एस पी बघेल जी, मुख्य वक्ता श्री नरेंद्र ठाकुर जी, श्री प्रशांत जैन जी। इस सभाखंड में मैं कहूँगा ये सभाखंड वरिष्ठ पत्रकारों से जगमगा रहा है। हमारे बीच में सुरेश चौहान के जी हैं, कार्तिकेय शर्मा जी हैं, मेरे वरिष्ठ बंधु मैं कहूँगा जैसे कंचन दासगुप्ता जी हैं, हितेश शंकर हैं, प्रफुल्ल केतकर हैं, संजय द्विवेदी जी हैं, आनंद विजय जी हैं, आनंद नरसिम्हन हैं। सबका मैं स्वागत करता हूँ। एक बात जो मैं हमेशा हर एक कार्यक्रम में कहता हूँ, उसको मैं दोहराऊंगा यहाँ पे। ये जो काल है वो राष्ट्रीय पुनर्जागरण का काल है। करीबन साठ साल तक एक विशेष विचारधारा का यहाँ प्रभुत्व रहा देश में, और वो प्रभुत्व हमें हर फील्ड में दिखा। मैं एक सेक्युलर मैगजीन में पत्रकार था, तो मुझे उसका अच्छा अनुभव है, किस टाइप के प्रेशर झेलने पड़ते थे सत्य की लड़ाई लड़ने के लिए। मैं नहीं कहूँगा कि मुझे मौका नहीं मिला अच्छी तरह रिपोर्टिंग करने का, लेकिन जूझना पड़ता था। ऐसी परिस्थिति में 2009 के अंदर जो ये श्रृंखला शुरू हुई देवऋषि नारद पत्रकार सम्मान समारोह की, वो एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट था भारत के इतिहास में। वो काल ऐसा था, आप देखिए कि उन्नीस सौ, अब, दो हज़ार नौ दस के अंदर एक पूरा एक तुष्टिकरण का वातावरण पूरे देश पे छाया हुआ था। वो हर जगह उसकी हम एक उसकी एक छाया दिखती थी, वो पत्रकार जगत तो उसमें भी दिखती थी। ऐसे समय में ये जो समारोह का की शुरुआत हुई, मेरे ख्याल से जो राष्ट्रवादी पत्रकार थे, जो एक घुटन महसूस करते थे, उनके लिए बहुत बड़ा ये डेवलपमेंट था। और आज इसको चौदह साल हो चुके हैं। चौदह साल के अंदर ऐसे लोग, मुझे याद है कि जब मैं गुजरात में था और जब 2002 का वाक्य हुआ, कई लोग ये मानते हैं कि मैंने 2002 के वाक्य में हिंदुत्व का समर्थन किया। मैं कहूँगा मैंने सत्य का समर्थन किया था। मेरा रिपोर्टिंग अगर आप देखेंगे तो काफ़ी बैलेंस रिपोर्टिंग था, लेकिन मैं जो लेफ्टिस्ट प्रेशर था उसके प्रेशर में आया नहीं। तो आठ साल से जो एक हम परिस्थिति देश में देख रहे हैं, राष्ट्रवादी विचार अग्रसर है, एक फ्रीडम है रिपोर्टिंग करने की। जो मालिक थे उनको ही मालूम है कि भाई पहले जैसा प्रेशर अगर आता है दूसरी साइड से तो उसको अगर हम झेलेंगे तो ये वातावरण में ठीक नहीं होगा। तो एक फ्रीडम सबके पास से रिपोर्टिंग करने की। लेकिन इसके अंदर मैं एक और चीज़ आपके सामने रखना चाहूँगा। देखिए, मैं वीर सावरकर के विचारों को फॉलो करने का पूरा प्रयास करता। मेरे लिए उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर वीर सावरकर जी का एक निर्णय था, वो मेरे लिए एक गाइडिंग स्पिरिट है आज भी। देखिए, उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर वीर सावरकर के ऊपर से जब सभी बंदिशें उठा ली गई और पॉलिटिक्स में भाग लेने के लिए उनको छूट दी गई, उस टाइम पे उनके पास चॉइस थी कौन सी पार्टी वो ज्वाइन करे। नेताजी बोस, अच्युतराव पटवर्धन, एस एम जोशी जैसे कांग्रेस के नेता ने उनको न्योता दिया कि आप कांग्रेस में आइए, कांग्रेस को बल मिलेगा। क्या कारण था उनका न्योता देने का मुझे मालूम नहीं है, लेकिन शायद जो अंदर एक आइडियोलॉजिकल बैटल चल रही थी कांग्रेस के अंदर, उसमें उनको ऐसा लगता था नेताजी को और अच्युतराव पटवर्धन और एस एम जोशी को कि सावरकर आएंगे तो सावरकर एक प्रोग्रेसिव विचार के व्यक्ति हैं, वो हम इस बैटल में वो हमारा साथ देंगे। लेकिन सावरकर ने ये न्योता इनकार कर दिया। उन्हें कहा कि कांग्रेस जो है वो हिंदू हकों का हनन करके मुस्लिम तुष्टिकरण कर रही है और भारतवर्ष में हिंदू हकों का हनन करके मुस्लिम तुष्टिकरण करना ये देश के साथ धोखाधड़ी है। उस टाइम पे मुझे एक स्टेटमेंट है जो मुझे हमेशा प्रेरित करता रहा। उन्होंने कहा कि I would like to stand in the last row of patriots than the first row of those who are betraying the nation in the name of patriotism. तो उस टाइम पे गांधी जी का जमाना था और अगर वो कांग्रेस ज्वाइन करते तो ऐसी कोई जगह नहीं थी जहां वो पहुंच नहीं सकते थे कांग्रेस में रह के। उनके पीछे एक जबरदस्त इतिहास था। दुनिया के बड़े बड़े क्रांतिकारियों के अंदर मेरे ख्याल से श्रृंखला में नंबर वन नाम होगा उनका। The Hague के अंदर जब उनकी मार्सिलिस में अरेस्ट हुई वो केस चला, the Hague के अंदर केस चला। दुनिया के सभी क्रांतिकारी जो ब्रिटिश इंपीरियलिज्म के विरुद्ध थे, वो आयरलैंड के हों, जर्मनी के हों, इजिप्ट के हों, वो सब सावरकर को नेता मानते थे। और ऐसे व्यक्ति अगर कांग्रेस में आते तो वो कहाँ पहुंचते उसका अंदाजा आप नहीं लगा सकते। लेकिन उन्होंने एक छोटी सी पार्टी हिंदू महासभा का अध्यक्ष बनना चुना क्योंकि उनको लगता था कि हिंदू महासभा एकमात्र ऐसी पार्टी है। ऐसा नहीं कि हिंदू महासभा के सभी सिद्धांतों से वो एग्रीमेंट में थे। उनको ये लगता था कि हिंदू महासभा एकमात्र ऐसी पार्टी है जो हिंदू हकों का हनन नहीं कर रही। तो हिंदू महासभा का अध्यक्ष वो बने। तो ये मैं मानता हूँ कि ये महाराणा प्रताप ने जो बलिदान दिया था, जब अकबर ने महाराणा प्रताप को न्योता दिया कि आप मुगल साम्राज्य के अंदर आ जाइए, उस टाइम पे करीब करीब सभी राजपूत राजा जो थे वो सभी अकबर के साथ थे। ये राणा प्रताप ने सच्चाई का रास्ता चुना, वैसे ही वीर सावरकर ने एक सच्चाई का रास्ता चुना। तो ऐसे समय में जहाँ राष्ट्रवादी विचार अग्रसर है, हमारी भी कुछ जवाबदेहियाँ बनती है और हमें उसका ख्याल रखना चाहिए। देखिए, कट्टरवादी जो तबका है मुसलमानों का, उससे लड़ना ये देश की आवश्यकता है, देश की जवाबदारी है। लेकिन हमें ये समझना पड़ेगा कि मुसलमान समाज जो है तीन भागों में बटा हुआ है, एक मोस्ट कट्टरवादी, एक लेस कट्टरवादी और एक सहिष्णु। जो मोस्ट कट्टरवादी है, पीएफआई टाइप, जो अल्ट्रा वहाबी जिसको बोलते हैं हम, उससे हमें लड़ना पड़ेगा, वैचारिक रूप से लड़ना पड़ेगा, फिजिकल रूप से लड़ना पड़ेगा देश को। जो कम कट्टरवादी हैं उनको साम दाम दंड भेद से हमें उनको कंट्रोल में रखना पड़ेगा, और जो लेस, जो कट्टरवादी नहीं है उनको साथ में रखना पड़ेगा। कांग्रेस का जो काल चला साठ साल का, उसमें सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि वहाबी जो थे आज़ादी के टाइम पे दस प्रतिशत थे, आज उनकी संख्या करीबन चालीस से पैंतालीस, शायद पचास प्रतिशत भी हो सकती है, कोई के पास संख्या नहीं है। लेकिन शिवाजी पहले व्यक्ति थे जिन्होंने सॉल्यूशन दिया हिंदू मुस्लिम प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, उन्होंने भी यही रास्ता अपनाया। उन्हें मोस्ट कट्टरवादी थे, उनसे लड़ाई की, जो लेस कट्टरवादी थे उनसे साम दाम दंड भेद का उपयोग किया, और जो कट्टरवादी नहीं थे उनको अपनी सेना में भी शामिल किया। तो रिपोर्टिंग करते समय हमको इस बात का ख्याल रखना पड़ेगा। मैं थोड़ा सा ब्लंट लगूंगा लोगों को, लेकिन मैं यहाँ ये बात कहना चाहूँगा। आजकल शोभा यात्रा के राइट्स हो रहे हैं, आपने देखा होगा। रामनवमी में लास्ट ईयर भी हुए, दस जगह हुए, इस बार में कल दस बीस जगह पे हुए। मैंने शोभा यात्रा के राइट्स जो है वो छोटेपन से कवर किए हुए, मतलब गुजरात इसका केंद्र था, कम्युनल राइट्स का तो छोटी उम्र जब मैं जिस, जिस दिन से मैं इस फील्ड में आया तो मैं कवर कर रहा हूँ। मेरा ये अनुभव रहा कि जो शोभा यात्रा के राइट्स होते हैं उसमें हमारे जो हिंदुत्व कार्यकर हैं वो पहले गाली गलौज करते हैं और ज़्यादातर मतलब नाइन्टी परसेंट या एटी परसेंट, और पत्थर मारा मुसलमान तैयार होते हैं, उनके घर पे पत्थर रहते ही हैं, और वो फिर पत्थर मारना शुरू करते। जो हमारे सामने इमेज आती है आजकल रिपोर्टिंग में वो ये आती है कि सब जगह पे मुसलमानों ने अनप्रोवोक्ड पत्थर मारा किया, पेल स्टोन पेल्टिंग किया। वो हकीकत असल में ज़मीनी स्थिति में नहीं है। मेरे ख्याल से जो भी राष्ट्रवाद से जुड़ा हुआ है, देखिए आप सावरकर का भी आप देखें, हिंदुत्व के समय पर बड़े प्रतीक हैं सावरकर, लेकिन सावरकर की एक या दो बातें आपके सामने रखूंगा। मुस्लिम तुष्टिकरण के समय विरोधी, समय बड़े विरोधी सावरकर थे। उनको कोई मुसलमान रणनीतिकार उनको कभी आ, आ, ब, मैं कहूँगा कि उल्लू नहीं बना पाया, इतनी उनकी माहिरत थी। लेकिन फिर भी वो अगर दो भी सहिष्णु मुसलमान थे उनकी जगह रखते थे। उन्नीस सौ उनचालीस के अंदर लखनऊ के कुछ मुसलमानों ने एक प्रस्ताव पास किया, ये कहते हुए कि जो भी मुसलमान गौ हत्या करेगा वो हिंदू मुस्लिम एकता का विरोधी गिना जाएगा। वीर सावरकर ने जब ये पढ़ा पेपर में, उन्होंने एक स्टेटमेंट इशू किया कि इस टाइप के अगर गेस्चर्स मुसलमान कम्युनिटी की तरफ से आते रहे तो हिंदू मुस्लिम एकता मुमकिन है। वो दूसरा, उन्होंने लेटर लिखा, वो जो प्रस्ताव पास किया था, वो जो समारोह का जो अध्यक्ष था उसको उन्होंने कहा देखो मैं आपके इस प्रस्ताव का स्वागत करता हूं और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। उस टाइम पे दो चीज़ उन्होंने प्रस्ताव में दो चीज़ कही थी, एक तो जो गौ हत्या करेगा वो हिंदू मुस्लिम एकता का विरोधी गिना जाएगा, और दूसरा उन्होंने कहा था कि अ, अगर हिंदू जुलूस मस्जिद के पास से निकलते तो मुसलमान उसका विरोध नहीं करेंगे। तो सावरकर ने कहा यह भी आपका गेस्चर बहुत बड़ा अच्छा है, लेकिन मैं आपको आश्वासन दिलाता हूं कि आपकी जो एक आपकी जो कमिटमेंट है हिंदू मुस्लिम एकता के लिए, तो मैं आपको भी विश्वास दिलाता हूं कि हमारे हिंदू भाई अगर जानबूझ के अगर इस टाइप के जुलूस निकालते हैं मस्जिद के पास से और आपको प्रोवोक करते हैं तो हम उनको रोकेंगे। तो वीर सावरकर का भी दूसरा मैं कहूं आपको कि एक आजकल एक जो पूरा वातावरण है उसके अंदर एक मैं देखता हूं हमेशा कि हम अकबर को भी संपूर्ण रूप से कट्टरवादी के रूप में उसको रिजेक्ट कर देते हैं, कंडेम कर देते हैं। लेकिन याद रहे कि अकबर जो चित्तौड़गढ़ का जो मैसेकर हुआ फरवरी सोलह पंद्रह सौ अड़सठ के अंदर, उसके नाम पे बड़ा धब्बा है अकबर के नाम पे। लेकिन 1570 के बाद में अकबर ने हिंदू मुस्लिम एकता लाने का पूरा प्रयास किया, जिजिया टैक्स को विड्रॉ किया, मंदिर टूटने पे रोक लगाई। और आपको अचंभा होगा जान के कि अकबर को सावरकर ने भी अपने राइटिंग्स में स्थान दिया है थोड़ा बहुत। और दूसरा, जब छत्रपति शिवाजी ने एक जो एक पत्र लिखा, जब जिजिया टैक्स रीइम्पोज किया औरंगज़ेब ने, उस टाइम पे एक पत्र लिखा था छत्रपति शिवाजी ने, उसमें ये लिखा था, हालाँकि उनकी एक चाणक्य नीति वाली शैली थी तो हर बात को हमें जो स्क्रिप्ट में कहा था उसमें नहीं लेना चाहिए, लेकिन उन्होंने कहा कि आपके परदादा अकबर से आपको प्रेरणा लेनी चाहिए, उनको हम जगत गुरु कहते हैं। कुछ ज़्यादा उन्होंने शब्द प्रयोग किया, लेकिन उन्होंने भी अकबर को एक पॉजिटिव पॉजिटिव रूप में सम देखा। देखिए, कट्टरवादियों की संख्या मुसलमान समाज में बढ़ चुकी, इसमें कोई शंका नहीं, और हमें उनसे लड़ना ही पड़ेगा और उनको परास्त करना पड़ेगा। लेकिन अगर थोड़े भी मुसलमान सहिष्णु बचे हैं या पार्शियली सहिष्णु, उनके लिए थोड़ी जगह हमें रखनी पड़ेगी। दूसरा, देखिए, मिडिवल रोल मॉडल्स वैसे ही मुसलमान कम्युनिटी में कम है। मैंने, मेरे हाथ में जब एक पुस्तक आई, द दिल्ली सल्तनत 1984 के अंदर, कर्नावती में मैं निकला था कि पुस्तक खरीदने, तो मैं पच्चीस रुपये में खरीदी थी। वी डी महाजन की पुस्तक थी। वी डी महाजन कोई काल से ऐसे कोई हिंदुत्ववादी इतिहासकार नहीं थे। तो मैंने देखा कि पूरा जो सल्तनत काल है 334 साल का, उसमें एक भी सुल्तान ऐसा नहीं जिसको आप सहिष्णु कह सको। वो मोहम्मद मोहम्मद तुगलक हो, लोधी हो, इब्राहिम लोधी हो, सिकंदर लोधी हो, इल्तुतमिश हो, एक एक इंसिडेंट ऐसा नहीं है। मेरे मन में जो भाव जागा उस टाइम पे, वो ये जागा कि हमारा राम मंदिर आप बनने नहीं दे रहे हो और सामने आपने हजारों मंदिरों का ध्वंस किया है। ये किस टाइप की कांग्रेस की राजनीति, ये भाव मेरे मन में उस टाइम पे खड़ा हुआ था। तो 334 साल के काल के बाद में अगर कोई कोई शासक आता है मुसलमानों के अंदर, वो कहता है कि भाई मैं मुस्लिम आ, मैं जिजिया टैक्स को विड्रॉ करूंगा, आ, मैं मंदिर तोड़ने पर रोक लगाऊंगा, तो हमें उसको 50 में 100 में से हम उसको उसको 80 मार्क ना दे, पर 60 मार्क या 50 मार्क हमको उसको देने पड़ेंगे। ऐसे ही जैनुल अबीदीन हो गए कश्मीर के अंदर, वो तो अकबर से भी दो कदम आगे थे। मेरा कहने का मतलब यह है कि 20 करोड़ मुसलमान देश के अंदर है, तो हमें जो रिपोर्टिंग करना पड़ेगा बहुत ही जवाबदारी से करना पड़ेगा। हमें जो वहाबी कॉन्स्पिरेसी है, जो जो केरला स्टोरी आई है, वो पूरा वहाबी वाला मामला है, हमें उसको एक्सपोज करना होगा। जो कम कट्टरवादी है उनको उतना कम उनको कंडेम करना होगा, और जो कट्टरवादी नहीं है उनको साथ में रखना होगा। मेरे ख्याल से यही रास्ता हो सकता है मुस्लिम प्रॉब्लम को टैकल करने का। एक आखिरी बात कह के मेरे वाणी को मैं विराम दूंगा। मैंने कभी एक मूवमेंट शुरू किया है, हालांकि मैं एक संवैधानिक पद पे हूँ। लेकिन मुझे लगा कि टाइम जा रहा है और परिस्थिति बिगड़ती जा रही है, इसके लिए मैंने एक मूवमेंट स्टार्ट किया है, सेव कल्चर सेव नेशन। देखिए, बलात्कार रुक नहीं रहे, व्यभिचार मात्रा में बढ़ता जा रहा है। उसका मुख्य कारण है content, OTT, social media, film और पोर्नोग्राफी के थ्रू जो कंटेंट आ रहा है वो बड़ा खतरनाक है। आप देखो, ये लखनऊ के अंदर एक तेरह साल के लड़के ने तीन साल की कजिन के ऊपर बलात्कार किया। जब उसका फ़ोन चेक करने में आया तो फ़ोन के अंदर सब ऐसे ही सेक्सुअली परवर्टेड कंटेंट था। तो मैंने जो अभियान शुरू किया उसमें मैं ये कह रहा हूँ कि जो लोग व्यभिचार बेच के पैसा कमा रहे हैं, व्यभिचार को बेच रहे हैं मनोरंजन के रूप में और पैसा कमा रहे हैं और देश की भावी पीढ़ी को बिगाड़ रहे हैं, उनके सामने देश एक हो और उनको शिक्षा दे। कोई ने पूछा मुझे कि भाई इसमें तो सरकार का रोल भी है। मैं देखिए, ये राष्ट्रवादी सरकार है, ये सरकार जो है, आप देखिए कि जो विभत्स एडवर्टाइजमेंट आती थी 2014 के पहले, उसमें काफ़ी कटौती हुई, आप देखोगे तो। तो ये ये सरकार राष्ट्रवादी सरकार है, कोई कमी होगी तो वो सुझाव देंगे, लेकिन हमें एक कानून ऐसा लाना है जो इनको रोके। कोई लोग ऐसा मानते हैं कि लड़ाई हम हार चुके हैं, ये तो घर घर में घुस चुका है। मैं ऐसा नहीं मानता। मैं ऐसा मानता हूं कि अगर देश के अंदर सावरकर का राष्ट्र प्रथम है, अगर हम हमारी संस्कृति में मानते हैं तो हमें इस दूषण से लड़ना होगा, उसको परास्त करना होगा। तो मैं आह्वान करूंगा पत्रकारों से कि इसके अंदर भी योगदान कीजिए कि पत्रकार जगत का एक भाग है, वो जो रेवेन्यू निकलता है ये लोलुपता वाला, वो उनके पास भी पहुंचता है। वो भी मैंने अभी दो तीन पत्रकारों को मैंने जब एक एक बहुत बड़े पत्रकार हैं उनको मैंने अप्रोच किया, उन्होंने कहा कि मैं आपसे बिल्कुल सहमत हूँ, मेरी बेटी है दस साल की, ग्यारह साल की, जब वो निकलती है लोग कैसे देखते हैं तो मुझे कभी कभी बड़ा बड़ा मुझे भय लगता है, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरे, हमारे ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो इन चीज़ों को बढ़ावा दे रहे हैं। तो मेरा आपसे सबसे अनुरोध है कि राष्ट्र प्रथम के सिद्धांत को ध्यान में रखते हुए हम सब इस मुद्दे पे एक हों, इसमें से कोई बचा नहीं है। देखिए, हम स्कूल के अंदर अगर प्रतिज्ञा करते हैं कि सभी भारतीय मेरे भाई बहन हैं, तो हमें संवेदना होनी चाहिए कि हमारे भाई और हमारे भाई बिगड़ रहे हैं। उसके अंदर तो क्या है कि आपकी बेटी बिगड़ रही हो, क्या मालूम, कोई को मालूम ही नहीं। अभी कल मैं एक फंक्शन में गया तो मुझे बताया कि उस एक स्कूल की लड़की थी, रोज सुबह उसका सिर दुखता था आठ बजे। तो जो स्कूल चलाने वाली जो संचालिका है, उन्होंने उनके माताजी को कहा कि आप देखो क्या देखती क्या है सुबह, ये कोई देखती है रात को। तो उन्होंने देखा तो वो सिर पे चादर डाल के और कोई मोबाइल पे देख रही थी। उन्होंने और तहकीकात की तो ये मालूम पड़ा कि वो पॉर्न देख रही है। तो रात भर पॉर्न देखती थी और सुबह उसका सिर दुखता था। ये परिस्थिति गंभीर परिस्थिति। एक दस ग्यारह साल की लड़की अगर पॉर्न देखती है तो उसकी क्या हालत होगी और किस विश्व गुरु बनने की हम बात कर रहे हैं।
देखिए, क्रिश्चियन धर्म के अंदर याद रहे, कन्वर्जन का मैं विरोधी हूँ, कन्वर्जन के से हम फाइट कर रहे हैं, तो क्रिश्चियन धर्म के अंदर पर्सनल कैरेक्टर पर काफ़ी भार है। लेकिन क्रिश्चियन देशों ने इस टाइप की सामग्री को एक्सेप्ट किया आज से सत्तर अस्सी साल पहले। आज हालत क्या है? ये जो शूटिंग हो रहे हैं और जो हो रहा है हर जगह, सर्बिया में हो रहा है, अमेरिका में, ये इसका यही कारण है। जो व्यभिचार को आने का आपने रास्ता खोल दिया, उसके बाद में आपका पूरा चरित्र खत्म हो गया। तो क्या हम ऐसा भारत बनना चाहते हैं दो हज़ार सैंतालीस में जो आर्थिक रूप से सशक्त हो, सैनिक रूप से सशक्त हो, साइंटिफिक रूप से सशक्त हो और कल्चरल रूप से, सांस्कृतिक रूप से कंगाल हो? मेरे ख्याल इस पर हमें गौर करना पड़ेगा। बस इतने ही विचार को रख के मैं मैंने वाणी को विराम दूंगा। धन्यवाद।